नांदेड़ और हिंगोली इलाकों में भारी बारिश के कारण फसल को हुए नुकसान की खबरों के बीच हल्दी की कीमतों में तेजी आई है। दरअसल नुकसान की आशंका शुरुआती अनुमान से कहीं अधिक है। हालांकि कम मांग और आवक में बढ़ोतरी के कारण कीमतों में उछाल सीमित देखने को मिल रहा है। वहीं मंडियों में कुल आवक घटकर 14,915 बैग रह गई है, जो पिछले सत्र में 16,975 बैग थी। सांगली में आवक में भारी कमी के कारण आवक में काफी कमी आई है। पिछले सत्र में आवक 11,000 बैग थी, जबकि सांगली में आवक में केवल 890 बैग की ही रिपोर्ट की गई। वैसे देखा जाए तो कटाई के लिए पाँच महीने शेष हैं। कम आपूर्ति और प्रतिकूल मौसम की स्थिति के कारण आने वाले हफ्तों में कीमतों में तेजी आने की उम्मीद है। हालांकि बुवाई में तेजी की खबरें तेजी को सीमित कर रही है। दूसरी तरफ इंडोनेशिया में शुष्क मौसम ने कटाई में तेजी ला दी है और बढ़ती हुई फसल के साथ साथ कम निर्यात मांग कीमतों में और गिरावट ला सकती है। भारत में इरोड, महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश जैसे क्षेत्रों में हल्दी की बुवाई काफी अधिक होने की सूचना है, जिससे कुल बुवाई क्षेत्र में पिछले वर्ष के तीन तीन डॉट पच्चीस लाख हेक्टेयर की तुलना में तीन डॉट पचहत्तर चार लाख हेक्टेयर की अनुमानित वृद्धि हुई है। इसके बावजूद पिछले वर्ष में कम उत्पादन और कम कैरी ओवर स्टॉक के कारण 2025 में हल्दी की उपलब्धता खपत से कम रहने की उम्मीद है। अप्रैल से जुलाई 2024 तक हल्दी के निर्यात में 13.97 परसेंट की गिरावट आई, जबकि इसी अवधि के दौरान आयात में चार सौ उनतीस दशमलव पाँच आठ परसेंट की वृद्धि हुई, जो मजबूत घरेलू मांग को दर्शाता है। Bureau report, Market Times TV.